हेलो दोस्तों, मैं हूं निर्मला और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। रक्षाबंधन का त्यौहार जा चुका है, लेकिन जैसा कि त्यौहार और मिठाइयों का तो अटूट रिश्ता है, बिना मिठाइयों के तो त्यौहार अधूरा सा लगता है। इसलिए जब त्यौहार आता है तो खूब सारी मीठी मीठी यादों के संग खूब सारी मिठाइयाँ भी छोड़ जाता है। लेकिन मिठाई खाने के बाद कुछ चटपटा मज़ेदार खाने का मन ज़रूर करता है। इसलिए आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ आटे से बने चटपटे आलु रोल, जो बनाने में भी हैं आसान और खाने में ये किसी समोसा कचौरी से कम नहीं लगते। तो चलिए दोस्तों, मिठाइयाँ खाकर हो गए हैं बोर, तो बनाते हैं ये मज़ेदार चटपटे आलु रोल। आलु रोल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू अच्छे से ठंडे हो चुके हैं, तो अब हम इन्हें मैश कर लेते हैं। आलूओं के ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं रहने चाहिए, नहीं तो स्टफिंग करने में दिक्कत आ सकती है, तो इसे मैशर से अच्छे से मैश कर लें। आलूओं को हमने अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें कोई भी बड़े टुकड़े नहीं रहे हैं। तो अब सबसे पहले हम स्टफिंग बना लेते हैं। तो इसके लिए हम एक पैन गरम कर लेते हैं और इसके अंदर डालेंगे एक से दो चम्मच तेल। और तेल जैसे ही गर्म होता है इसके अंदर डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। जीरा जैसे ही ब्राउन होता है इसके अंदर डालेंगे एक मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, एक से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और कुछ सेकंड के लिए इन सारी चीज़ों को हम पका लेते हैं। यहाँ पर प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, तो ये ट्रांसपेरेंट हो जाए, अदरक लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकल जाए, तब हम इसके अंदर डालेंगे मसाले। तो चुटकी भर डालेंगे इसके अंदर हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसे चटपटा बनाने के लिए हम डालेंगे एक छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर। आमचूर पाउडर की जगह आप इसमें चाट मसाला डाल सकते हैं या फिर लास्ट में नींबू का जूस भी ऐड कर सकते हैं। कुछ सेकंड मसालों को पकाने के बाद अब इसके अंदर ये मैश और उबले हुए आलू डाल देंगे और साथ ही डाल देंगे इसके अंदर स्वादानुसार नमक और थोड़ा सा गरम मसाला और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये हमारी मज़ेदार स्टफिंग तैयार हो गई है। तो इसे फाइनल टच देंगे बारीक कटी हुई धनिया पत्ती के संग। तो धनिया पत्ती को भी हम मिक्स कर लेते हैं। अब स्टफिंग को एक बोल में निकाल कर थोड़ा ठंडा होने देते हैं और जब तक स्टफिंग ठंडी हो रही है हम आटा लगाकर तैयार कर लेते हैं। इसके लिए एक दूसरे मिक्सिंग बोल में हम लेंगे ढाई कप गेहूं का आटा। गेहूं के आटे के बजाय आप इसमें मैदा भी डाल सकते हैं। अब थोड़ा सा इसके अंदर नमक डालेंगे और मिक्स कर लेते हैं और यदि आपको अजवाइन का फ्लेवर पसंद हो तो आप इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा तेल, चाहें तो आप घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तेल को आटे के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इस तरह आटा होल्ड होने लगे उतना तेल आपको इसके अंदर डालना होता है।
अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका टाइट डो लगाकर तैयार करेंगे। आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, स्टफिंग करने में दिक्कत आएगी और फिर ये सॉफ्ट रह जाएंगे रोल, क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो देखिए कितना सख्त आटा हमने लगाकर तैयार किया है। आटे को पाँच दस मिनट रेस्ट देते हैं, तब तक ये स्टफिंग भी ठंडी हो चुकी है। तो अब इस स्टफिंग को इस तरह डिवाइड करते हुए हम ये छोटे छोटे आलू के रोल बना लेंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा कि आगे हमें स्टफिंग करने में दिक्कत नहीं आएगी। तो ये इस तरह से रोल बनाकर हम आलू के तैयार कर लेते हैं। तो सारे आलू के रोल बनाकर मैंने तैयार कर लिए हैं और बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं और आटा भी हमारा लगकर तैयार है। तो अब क्या करते हैं, रोटी के साइज़ की इस तरह लोई तोड़ लेते हैं। हाथों में इस तरह गोल घुमाकर इसे थोड़ा चपटा कर लेते हैं और अब इसे हम बेल लेते हैं। तो जिस तरह रोटी को हम बेलते हैं ठीक उसी तरह बेल लें इसे और इसे हम थोड़ा पतला रखेंगे और इस तरह आप इसे लंबाई और थोड़ी सी चौड़ाई के अंदर बेल लें। तो ये एकदम पतली शीट बेल कर हमने तैयार कर ली है। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो साइड के कॉर्नर्स को हम इस तरह काट कर हटा देते हैं और अब इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। अब इस पर एक आलू का रोल रखेंगे और इस पर फोल्ड कर देंगे। तो देखिए बहुत ही आसानी से ये बन जाता है। और यदि आपको लंबे लंबे आलु रोल बनाने हैं तो आप ये शीट लंबी बना सकते हैं और आलू के जो रोल हैं उनकी साइज भी बढ़ा सकते हैं। इसके कॉर्नर को चिपकाने के लिए वैसे तो पानी वगैरह कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि हमने इसे गेहूं के आटे से बनाया है। लेकिन यदि आप मैदे से बना रहे हैं या आपको डाउट लगता है कि खुल सकते हैं तो या तो आप इस पर टूथपिक लगा दें या फिर इस पर थोड़ा सा पानी लगा दें तो ये चिपक जाएगा। तो मैंने इसे ऐसे ही रोल कर दिया है, इससे ये अच्छे से सेट भी हो गया है और चिपक गया है, तो ये तेल में जाकर खुलेगा नहीं। सारे रोल मैंने इसी तरह बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो अब हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने तेल गर्म होने के लिए चढ़ा दिया है। अब दूसरी सबसे ज़रूरी टिप की हम एक स्लरी तैयार करेंगे कॉर्नफ्लोर और पानी से। तो दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और पानी डालकर ये पतली स्लरी हमने बना ली है। तो इस स्लरी में हम क्या करेंगे, ये जो इनके कॉर्नर्स हैं इनको डीप करेंगे। तो ऐसा करने से साइड में जो स्पेस रह गया है उसमें से आलू की स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगी। कॉर्नफ्लावर की जगह आप चाहें तो इसमें मैदा भी डाल सकते हैं स्लरी बनाने के लिए। अब लो टू मीडियम फ्लेम पर गैस रखते हुए हम मीडियम हॉट ऑयल में इन्हें फ्राई करेंगे। तो धीरे धीरे हम फ्राई करेंगे तो क्या होगा, ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएंगे और इनके अंदर की जो लेयर होती है वो भी अच्छे से पक जाती है। और स्टफिंग तो वैसे भी हमने पका कर ही ली है तो उसका टेस्ट तो वैसे भी बहुत ही अच्छा आता है।
आप चाहें तो ये स्टफिंग कच्ची भी रख सकते हैं, यानी कि पकाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस तरह पका कर लेंगे तो स्वाद दुगुना बढ़ जाएगा। तो ये हमारे मज़ेदार आलू रोल अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, बहुत ही अच्छा इनका कलर आ गया है और काफ़ी क्रिस्पी बने हैं ये। तो देखिए एक आलू रोल मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये अंदर से काफ़ी अच्छे से पक चुका है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं रहा है और स्टफिंग तो बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो दोस्तों आप भी जल्दी से ये क्रिस्पी चटपटे आलू रोल ज़रूर बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करती हूँ आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो यदि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मेरी ऐसी और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक रखें अपना ढेर सारा ख्याल।